He is here. Let's try to get a live reaction from Sanjay Jaiswal, who has just reached the PATNA headquarters of BJP Sanjay Jaiswal. Sir, आज धरना परदेशन का कारिकर में हैं. किस तरह का धरना परदेशन रहा है दरना परदेशन कारिकर में हैं? नितिश कुमार जी आदतंद हो के बाज हैं. और बिहार जब विकास की रहा पकड़ लिया था. पहले बार उद्योग धंदे लगने लगे थे. और जब पहली बार बिहार तरक्की कर रहा था. तब उन्होंने एक साजिश के तहत यह पूरा कारे किया है. गरी के लगना रहा है. दोनों का अपना-पना इंट्रेस्ट है. इनका इंट्रेस्ट यह है कि हम आज नहीं तो कल दस साल से लगाता है रहा प्रश्णP वुछा जाता था कि क्यों नहीं कारवाई हो रही है आयर सीटी घोटाले में आज जब आयर सीटी घोटाले पर कारवाई हुई है तो इनको है कि इससे ये लोग समाप्त हो जाएंगे पूरी राष्टिय जनता दल को हम कैप्चर कर लेंगे यह इनक्या इंट्रेस्ट है और तेजस्वी जी का है कि भोला यादो जी के गिरफतारी के बाद उनकी भी एक मजबूरी हो गई थी उनको लग रहा है कि अगर बिहार में हम किसी भी तरह सरकार में चले जाते हैं तो हमको इस पूरे घोटाले से मुक्ति मिलेगी यह दोनों का इसी के पहले उन्होंने आरसीपी के साथ से सारे कामों में लगाया आज वही काम उनके मनिश वर्मा कर रहा है पूछिए कोन है मनिश वर्मा आज वो क्यों उड़ी सा कैडर से आई अस आफसर होके रिजाइन कर दिया और रिजाइन होने के साथ यहां कैबिनेट मिनिस्टर बनके वो यहां क्यों बैटा हुगा अफसरों को मैनेज करेगा रसी पी जी अफसर के बाद इन्होंने ही जिमवारी जंता को दिया अब वह जंता में घुमने शुरू कर दिये राज़त कारेकरताओं में तो इनको अखरी प्रशनाम से लेंगे निकल तेजसी अदर से जब पूछा गया कि क्या निटिश कुमार को पधान मंतर उमीदवार होना चीए ओपोजिशन का तुर ने कहा कि इनसे जादा एक्सपीरियंस चीफ मिनिस्टर कोई नहीं है क्या आप मानते हैं कि आगे का जो उनका प्लान यही है कि एक साल के बाद आगे ऑपोजिशन के लिए अपना फ अध乐 यहना है कोई मुख्य मंतरी नहीं होका जो आट बार मुख्य मंतरी बनाओ तो सबसे एक्सपीरियंस तो हैंपलत करके अपने लिए यह एक्सपीरियंस चैस में तो कोई शकनी सवाल साथ प्रीजर जैस्वाल, हिस बिहार ब已經पी प्रिजबी प्रिजबी प्रिज्बेंड प्रिश्थरे फ्रीज चीम्राई इनलिडिन मेरी प्रिछ एंड बाद सिर्प सूरी एंड प्रिजिय फूल चिव फ्रिज गकार थीजितातू शिर ट्रिजिबाटी श्टकुरीछ आपन he has been able to do this because he has been doing flip-flops, changing sides, so that's the big allegation coming in from the BJP side. After this very short break, we will be getting more and more voices as BJP prepares to go for a day-long strike against Nithish Kumar. Stay tuned for more updates. झाल झाल